प्लीज क्लिक अन सबस्क्राइब एंड ही टे बेल एकन तो रिसीव अवर अपडेट्स हलो दोस्तों स्वागत है आप लोगों का हमरे चैनल में दोस्तों इस फुड़े में आप लोगों को बताने वालों कि अप कैसे बिना किसी इंकम पुरूफ के कि अप्लाई कर सकते हैं इससे पहले मैं वीडियो में बताया थे कि आपको बिना किसी इंकम पूरूफ के भी क्रेट काड़ इशू कर देता है और वह क्रियट काड़ होता है वह TK किया जाता है यहांई कि ICICI Bank आपको FD पर create card दे देता है तो यहाँ पर मैं आप लोगों को इसी card से related जानकारी देने वालों और जो यह आप देख पाने स्क्रीन पर यह website जो webpage है यह ICICI Bank का ही है और यहाँ पर इस card से related सारे जानकारी आपको मिल जाएगी तो यहाँ पर आपको दो तरह के card दी जाते है जो की FD के against होते है तो एक है instant platinum credit card और दूसर है coral credit card यह दोनों काफी कमाल की credit card है आप चाहें तो यहाँ से पूरी जानकारी भी ले सकते है मैं इसका link आप लोगो description में दे दूँगा अच्छे से पाड़ लीजिएगा समझ लीजिएगा तो यहाँ पर आपको जो FD open करानी होती है इस FD का नाम है FD card और यह जो FD minimum 6 मैने के लिए आपको open करानी है और जिसका amount है वो minimum 10,000 का होना चाहिए यानि 10,000 के अगर आप FD open कराते है तो आपको क्रेडिट कार्ड मिल जाएगा ICICI BANK के जरीए तो इसमें आपको rate of interest भी मिलेगा जो की एक जो है regular FD पे traditional FD पे दिया जाता है तो आपको इसको apply कैसे करना होता है इस वीडियो में मैं आप लोगों को यह बताने वाला हूँ एक बत मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा कि अगर आप ICICI BANK के कस्टमर नहीं हो तो आपको सिर्फ यहां पर अपनी contact details जैसे आपका name, mobile number और pin code, email address यहीं सब आपको एंटर करके और submit कर देना होता है और अगर आप ICICI BANK के कस्टमर है तो फिर आपको जो है online FDB open करना होता है यानि कि आप online FDB open कर सकते हैं और आपका जो credit कड़े हो आपके address पर भेज दिया जाएगा तो अगर आप ICICI BANK के कस्टमर तो यहां पर आपको click करना होगा apply online पर और नहीं है तो फिर amount भी इंटर करना होता है तो यहां पर आपको जतने amount के FDB open करने ही वह इंटर कर लीजिए उसके बाद आपको जो है month में FDB 10 EUR इंटर करना होता है उसको product type में आप जो FDB card select कर यह याद रखिएगा आपको product type में FDB card select करना है उसके बाद आपको submit पे click कर देना होगा और जैसे आप submit पे click करते हैं आपको एक reference number मिलता है और इसके साथ यह आपको बताया जाता है कि जो bank representative आपको जो है contact करेंगे आपको call करेंगे और आपको सारी details बताएंगे और आप से details पूछेंगे भी तो बस दोस्तों इस वीडियो में अतना इता हमिद करता हूं कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो प्लीज को like कर दिजिएगा और हमारे चैनल को subscribe कर दिजिएगा ताकि आपको इसी तरह की informative वीडियो मिलती रहे वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत बहुत